खोजी डॉग अविसफोटत पदार्थ या फिर घटना अस्थल से अपराधियों को ही नहीं पलकी सराब को भी खोज लेगा हैदरबाद से इंटिग्रेटर इंटेलिजन्स ट्रेनिंग सेंटर में विसेज परिक्षन लेकर पटना पहुचे बीस डॉग में से एक डॉग मुजफरपूर उतपाद विभाग को भी मिला है इसके बाद पोटन सराब बंदी कानून को सक्त तरीके से लागू करने के लिए उतपाद S.P. संजै राई के निर्देश पर उतपाद निरिक्षक अभिनव कुमार के नेतरित में डॉग स्कॉर्ट की टीम रवाना हो गई पहले ही दिन प्रसक्षिट डॉग ने तीन जगों से सराब की खेप को बरामत करने में एहम भूमिका निभाई डॉग के कारनामों को देख आम लोगों के साथ ही कारोबारी भी अचम्भित थे कारोबारियों को यह समझ में नहीं आ रहा था कि इतने जुगुत से छिपाने के बाद भी सराब पुलिस ने कैसे बरामत कर लिया आखिरकार इस डॉग के क्या खासियत है यह चर्चा कविसे बना रहा बालू में छिपा कर रखे सराब को बरामत किया गया इस एक डॉग के देख रेक के लिए सिपाही रैंग के एक हैंडलर को तैनात किया गया है इस पर हर महीने एक लाख पंद्रह हजार रुपे खर्च किये जाएंगे डॉग हैंडलर संजू मंडल ने बताया कि बेलजियम सेफर्ड नसल का यह डॉग देशी विदेशी सराब की गंद से घर में छुपा कर रखे गए या फिर किसी गारी में रखे गए देशी या विदेशी सराब को अब आसानी से पकर सकता है यहां तक कि अगर किसी ने सराब पी रखी है तो यह डॉग उसे भी पकर लेगा वही उत्पाद निरिक्षक अभिनाब कुमार ने बताया कि इस डॉग के कारण अब सुदुर इलागों में छुपा कर रखे गए सराब को पकरने में आसानी होगी इसका सराब कर देल भाग लग दूओ और डॉट को लेकर जाना पड़ते हैं हमको शराब कारोबाड़ियों के विरुद निरंतर अभियान चलाए जा रहा है इसी क्रम में ड्रोन दूर्बीन फास्पीड बोट और एक ट्रेंड डॉट को उत्पाद विभाग में उपलफ्त कराया गया है यह जो डॉट है यह ट्रेंड है यह स्मेल के अधार पर जंगलों जहारियों में जहां कारोबारी शराब को छिपाते हैं उसकी पहचान कर लेता है और इससे शराब को ढूड़ने में काफी मदद मिलती है अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान माभवानी डेकॉर प्राइवेट लिमिटेड के साथ जो है ऑथराइज डिस्टिब्यूटर ऑफ कजारिया देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं और जहां मिलती है सभी प्रकार के इंडियन औन माभवारी डेकॉर प्राइवेट लिमिटेड मतलब अ कम्प्लीट फ्लोर सलुशन्स न्यू जीरो माइल दादर रोड मुझाफर पॉर गॉल डबल नाइट री फोर सेवें पाई री ट्रिपल वान